अगर आप अपना घर खुद से बनवा रहे हैं और प्लम्बिंग का काम करवाने जा रहे हैं तो आप खुद से डिसाइड कर सकते हैं कि आपको अपने घर में कहां कौन सी जगह अपने पानी के पॉइंट देने हैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो अगर आप भी अपने घर में प्लम्बिंग का काम करवाने जा रहे हैं तो उससे पहले मैं रिकमेंड करूंगा कि आप ये वीडियो जरूर देखें, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगा कि आपको कहां कौन सी जगह अपने घर में पानी के पॉइंट जरूर देने चाहिए ताकि बाद में इन फ्यूचर आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो में बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो फ्रेंड्स, आपको पानी के पॉइंट्स कितने और कहां कहां देने चाहिए यह जानने से पहले आपको तीन बातें हमेशा याद रखनी है। पहली तो हमेशा फ्रेश वाटर के यूज के लिए, मींस जिन भी पॉइंट से आपका फ्रेश वाटर आएगा, जैसे वॉश बेसिन हो गया, शॉवर व और भी सभी तरह के टैप्स यानी कि टोटियां, इन सभी के लिए आपको हमेशा सीपीवीसी पाइप ही यूज करना है, चार से छह केजी तक का। दूसरा, डब्ल्यूसी, ड्रेन और स्ट्रोम वाटर यानी कि बरसात के पानी के लिए आपको हमेशा यूपीवीसी पाइप यूज करने चाहिए। और तीसरा, Toilet इनलेट के मेन पाइप का साइज पौना इंची यानी कि कम से कम 20 एमएम का होना चाहिए और सभी ब्रांच पाइप का साइज आधा इंची यानी कि 12 एमएम का। और ड्रेन की मेन लाइन के पाइप का साइज चार इंच से कम नहीं रखना है और ड्रेन की सभी ब्रांच पाइपलाइन का साइज कभी भी तीन इंच से कम न हो। और ये पाइप भी यूपीवीसी के ही यूज करने हैं। तो मेनली प्लम्बिंग का काम करवाते समय मेरी ये तीन बातें जरूर ध्यान में रखें। आइए अब मैं आपको बताता हूं कि आपको अपने घर में टोटल कितने पानी के पॉइंट देने चाहिए। नंबर वन, अगर मैं Bathroom की बात करूं तो अगर आप सेपरेट Bathroom बनाते हैं तो Bathroom में आपके कम से कम दो इनलेट और चार आउटलेट तो होते ही हैं। जैसे शॉवर के लिए दो पॉइंट, एक इनलेट का और एक आउटलेट का, दो पॉइंट टैप के यानी कि टोंटी के लिए, जिसमें एक फ्रेश वाटर की टोंटी रहेगी और एक नॉर्मल टंकी के पानी वाली टोंटी, और दो पॉइंट गीजर के देने होंगे, एक इनलेट का और एक आउटलेट का। तो Bathroom में टोटल दो इनलेट और चार आउटलेट पॉइंट जरूर रखने हैं। और डोंट वरी, आपको नोट बनाने या स्क्रीनशॉट लेने की कोई जरूरत नहीं है। वीडियो के लास्ट में मैं आपको इस पूरी डिटेल की पीडीएफ और एक्सेल शीट दोनों दे दूंगा। तो यह है Bathroom के लिए मिनिमम WaterPoint की रिक्वायरमेंट। नेक्स्ट, अगर Toilet की बात करें तो Toilet में आपके पानी के टोटल तीन इनलेट और तीन आउटलेट पॉइंट रहेंगे। एक इनलेट पॉइंट कमोड सिस्टम के लिए, दो पॉइंट हेल्थ फॉसेट के लिए, एक इनलेट और एक आउटलेट का। एक टैप के लिए WaterPoint आप कमोड के पास भी दें। इसका फायदा यह है कि अगर आप इंडियन Toilet सीट भी लगवा रहे हैं तो आपके दो पॉइंट हेल्थ फॉसेट के कम हो जाएंगे और ये एक टैप का पॉइंट काम आएगा। पर मैं रिकमेंड करूंगा कि आप कोई भी सीट लगवाएं, एक टोंटी का पॉइंट सीट के पास जरूर रखें। और दो पॉइंट देने होंगे आपको वॉश बेसिन के, एक इनलेट का और एक आउटलेट का। तो Toilet में आपके टोटल छह पॉइंट रहेंगे, तीन इनलेट के और तीन आउटलेट के। और अगर आप अटैच Toilet Bathroom बना रहे हैं तो ये टोटल बारह पॉइंट हो जाएंगे, पांच इनलेट के और सात आउटलेट के।
बाकी आप ज्यादा भी रख सकते हैं अपनी जरूरत के बेस पर, पर मैं यहां आपको मिनिमम रिक्वायरमेंट बता रहा हूं, इससे कम पॉइंट आपको नहीं रखने चाहिए। नेक्स्ट अगर बात करें किचन की, तो किचन में आपके टोटल छह WaterPoint रहेंगे, दो इनलेट के और चार आउटलेट के। एक inlet point RO means water purifier के लिए, तीन WaterPoint गीजर के लिए, यानी एक तो इसमें इनलेट का पाइप रहेगा जिससे गीजर में पानी जाएगा, और दो आउटलेट रहेंगे, एक आउटलेट पॉइंट गीजर से पानी गर्म होकर टोंटी तक जाने के लिए और एक आउटलेट पॉइंट टोंटी यानी कि टैप का। और सिंक में दो टैप के आउटलेट पॉइंट रहेंगे, एक फ्रेश वाटर यानी कि सप्लाई के पानी के लिए और एक आउटलेट पॉइंट टंकी के पानी के लिए। यानी कि किचन में आपको मिनिमम छह WaterPoint रखने हैं, दो इनलेट के और चार आउटलेट के। नंबर चार है हॉल या डाइनिंग रूम। हॉल या डाइनिंग रूम में आपको सिर्फ दो WaterPoint रखने हैं वॉश बेसिन के लिए, एक इनलेट का और एक आउटलेट का। नेक्स्ट है बालकनी। बालकनी में भी आपको एक टैप जरूर रखना चाहिए, जिसके लिए आपको दो WaterPoint की जरूरत होगी, एक इनलेट का और एक आउटलेट का। छठा आता है हमारा पूजा रूम। पूजा रूम में भी आप एक वॉश बेसिन रख सकते हैं, जिसके लिए भी आपको एक टोटी के लिए दो पॉइंट की जरूरत होगी, एक इनलेट का और एक आउटलेट का। और ये पॉइंट टोटली आपकी रिक्वायरमेंट के बेस पर डिपेंड करेगा, इसे आप चाहे तो छोड़ भी सकते हैं। नेक्स्ट है गैरेज या पार्किंग का एरिया। यहां भी आपको एक टेप यानी कि टोटी जरूर लगवानी है बाइक या कार वॉशिंग पर्पज के लिए, तो यहां भी आपको एक इनलेट पॉइंट जरूर रखना है। और लास्ट आ जाती है आपकी टेरेस यानी कि छत का एरिया। छत पर आपको एक टैप का पॉइंट जरूर रखना चाहिए, छत पर कहीं भी या पानी की टंकी के पास। तो फ्रेंड्स, ये है पूरे घर के लिए मिनिमम WaterPoint रिक्वायरमेंट। आइए एक बार टोटल नंबर देख लेते हैं। जैसे नंबर वन Bathroom में टोटल छह पॉइंट रखने हैं, दो इनलेट के और चार आउटलेट के, जिसमें शॉवर के दो पॉइंट रहेंगे, एक इनलेट का प्लस एक आउटलेट का। टैप के भी दो पॉइंट रहेंगे पर सिर्फ आउटलेट के, और गीजर के भी दो पॉइंट रहेंगे, एक इनलेट का और एक आउटलेट का। सेकंड Toilet में टोटल छह पॉइंट रखने हैं, तीन इनलेट के प्लस तीन आउटलेट के। कमोड सिस्टम फ्लश टैंक का एक पॉइंट ओनली इनलेट का, हेल्थ फॉसेट के दो पॉइंट इनलेट और आउटलेट का, टैप यानी कि टोटी का एक आउटलेट का पॉइंट और वॉश बेसिन के दो पॉइंट, एक इनलेट का और एक आउटलेट का। और अटैच Toilet Bathroom में ये टोटल बारह पॉइंट हो जाएंगे, पांच इनलेट के और सात आउटलेट के। थर्ड किचन में टोटल छह पॉइंट रखने हैं, दो इनलेट के और चार आउटलेट के। पहला आरओ यानी कि वाटर प्यूरिफायर के लिए एक पॉइंट सिर्फ इनलेट का। किचन में जो हम छोटा गीजर लगाते हैं एक से डेढ़ लीटर का, तीन पॉइंट उसके, एक इनलेट का और दो आउटलेट के, और सिंक में दो पॉइंट टोटी के सिर्फ आउटलेट के। फोर्थ हॉल या डाइनिंग रूम में टोटल दो पॉइंट, एक इनलेट का प्लस एक आउटलेट का वॉश बेसिन टैप के लिए। फिफ्थ बालकनी में दो पॉइंट टैप के, एक इनलेट का प्लस एक आउटलेट का। सिक्स्थ पूजा रूम में दो पॉइंट टोटी के, एक इनलेट का प्लस एक आउटलेट का। गैरेज या पार्किंग एरिया में एक पॉइंट गाड़ी वगैरह की वॉशिंग के लिए, और टेरेस यानी कि छत पर एक पॉइंट इनलेट का। तो अगर टोटल देखें तो टोटल इनलेट के पॉइंट हो जाएंगे बारह नंबर और टोटल आउटलेट के पॉइंट हो जाएंगे चौदह नंबर, और एक घर में टोटल पानी के पॉइंट हो जाएंगे छब्बीस। तो ये आपके घर में पानी के पॉइंट देने की मिनिमम रिक्वायरमेंट है। अगर आपके घर में दो Bathroom है या दो किचन है तो इसी के हिसाब से पॉइंट की क्वांटिटी बढ़ा लो, पर इससे कम पानी के पॉइंट प्लम्बर को न रखने दे। तो आई होप कि ये जानकारी आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगी। और हाँ, इस वीडियो की पीडीएफ कॉपी के लिए आप हमें डायरेक्ट मैसेज करें हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर, आपको पीडीएफ कॉपी भेज दी जाएगी। और मैसेज करने से पहले ग्रुप के टॉप में जरूर चेक कर लेना, क्योंकि मैं ये पीडीएफ कॉपी यहां ग्रुप में पिन करके रख दूंगा, आप वहां से इसे इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। Okay friends, so see you in the next video lecture guys. और वीडियो में यहां तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद guys. Thanks for watching and have a nice day.